वेलकम तो आट पैशन, रिमेंबर तो सब्सक्राइब माइ चैनल और प्रेस बेल आइकोन फो नोटिफिकेशन हेलो, नमस्ते, हाव आर यू आल तोड़े आप सब 3-4 फेस कैसे ड्रॉ करना है, मेंदी में ये सीखना चाहते हो तो आज का हमारा जो वीडियो है, उसी टॉपिक पे बना हुआ है और इस तरह के बहुत सारे टुटोरियल में आगे जाके बनाने वाली हूँ अगर आप देखना चाहते हो, तो क्या करना है, आपको मालूम ही है अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक कीजिए ताकि आप कोई भी हमारे टुटोरियल हमारा वीडियो को मिस ना करे चलिए तो मैं आप लोगों को एक्स्प्लेइन कर देती हूँ थोड़ा टेकनिकल टॉपिक है 3-4 फेस ड्राउ करना लेकिन मैं बहुत डिटेल में या टेकनिकलिटी में नहीं जाओंगी क्योंकि ये सारी बाते मैं अपने दो वीडियो के जरिये अल्रेडी एक्स्प्लेइन कर चुकी हूँ कि साइड फेस किस तरह से ड्राउ करना है उस वीडियो में और पोट्रेट का स्केचिंग का एक वीडियो है उसमें मैं हमारे फेस के प्रपोर्शन के बारे में बहुत ही डिटेल में एक्स्प्लेइन कर चुकी हूँ अब इस वीडियो में मैं बहुत ही एक simple technique जो मेरे लिए काम करती है जिसको इस्तमाल करके मैं बहुत आसानी से bride draw कर पा रहे हूँ वही technique आप लोगों के साथ share करूंगी हलाकि figure drawing में proportions बहुत ही important है proportion के बगेर आप कोई भी figure drawing करते हो तो वो बहुत ही unnatural लगता है तो इसलिए मैं आप लोगों से request करूंगी अगर वो डो वीडियो आप लोगोंने नहीं देखे हैं तो please आप उसे देख लीजिए link मैं description box में डाल दूंगी और comment section में भी डाल दूंगी जैसे आप जानते हो मेरे previous वीडियो में जिस तरह से मैंने explain किया है हमारा जो चहरा है वो तीन हिस्सों में बटा हुआ होता है equally तीन portion में बटा हुआ होता है I think pencil से आप लोगों को line नहीं दिखाई दे रही होगी तो मैं ball pen का इस्तमाल कर लेती हूँ किस तरह से यहां से hairline शुरू होती है hairline से eyebrow का junction eyebrow के junction से nose का junction और nose से chin डाड़ी का junction तो इस तरह से अगर आप खुद भी अपना चहरा भी माप लोगों अपने चहरे का भी माप लोगे तो इसी तरह से आपको तक्रीबन approximately तीन हिस्सों में आप अपना खुद का चहरा बटा हुआ मिलेगा जो हम perfect proportion कहते हैं वो इस तरह का होता है थोड़ा सा इधर उधर तो कुद्रत है हो सकता है तो यह reference line जब आप practice कर रहे हो तब आप draw कीजे उसके बाद आप इतनी सारी practice करोगे कि आपको reference line की जरूरत नहीं पड़ेगी तो हमारा जो मांग टिका है वो तक्रीबन इधर आ सकता है और हमारा जो nose, lips और eyebrow का junction eyebrow का junction, nose और lips कुछ इस तरह से इस line में आ सकते हैं तो हमारी एक आँख यहां आएगी एक आँख यहां आएगी और हमारी जो line है face cut की वो कुछ इस तरह से आएगी तो यह हमारा एक face cut हुआ फिर हम क्या कर सकते हैं हर बार यह center line भी draw करने की जरूरत नहीं है अब हमारी जो eyebrow आएगी वो जो हमारा eyebrow junction का यह जो part है उसके थोड़े उपर से आएगी क्यूंकि फिर वो कव होती हुई इस तरह से जाएगी और फिर यह हमारा nose यह हमारी आँख यह nose का कव दुसरी जो हमारी eyebrow है वो यहां से थोड़ा उपर जाके फिर निच्चा आएगी अब जो हमारी इस side की आँख है वो पूरी आँख नहीं दिखेगी क्यूंकि हम three-fourth face draw कर रहे हैं और हमारी bride जो है वो इस direction में देख रही है तो इसलिए हमारी आँख की जो कीकी है हमारा जो आईरिस है वो इस corner में है फिर दुसरी जो आँख है वो eyebrow से थोड़ी दूर अंदर की और इस ऐसे यह angle पर आएगी और वो भी side से थोड़ी आएगी इस तरह से गलती यहां पर हो जाती है कि जब मैं आपको यहां पर draw करके दिखाती हूँ क्या गलती हो जाती है कि जब भी कोई beginner draw करता है और वो angle आँख का वो भूल जाता है कि हमारी एक तो three foot है आँख तो इस तरह से थोड़ी ही आधी like three foot आई इस तरह की आएगी यहां की आँख पूरी आएगी लेकिन कई बार इसको corner में डालके इसको center में डाल देते हैं यह गलती हो जाती है यह eyebrow यहां पर ऐसे हो जाती है तो यह corner पकड़के दूसरी eyebrow को यहां पर खीच लिया जाता है यह गलती भी हो जाती है so don't यह नहीं करना है यह करना है फिर हमारा जो चैरा है हमारे जो lips है वो इस तरह से आने के बज़े थोड़े से side पर चले जाते हैं और फिर पूरे lips draw हो जाते हैं यह भी गलत है क्योंकि three-fourth face है तो हमारे side का जो corner है वो थोड़ा सा आएगा यहां का corner यह side का lips ज़्यादा दिखाए देगा और lips भी हमारा nose के ऐसे नीचे आएगा इस तरह side पर नहीं आएगा फिर यह eyelid हमने draw का दी तो इस तरह से हम three-fourth face को draw कर सकते हैं अब आखों का angle एक line में है आख तो कई बार यह आख ऐसे नीचे उतर जाती है तब भी ऐसे इस तरह से angle में आ जाती है फिर चेहरा सीधा आख ऐसे तेड़ी यह भी गलत है अगर चेहरा उपर देख रहा है इस तरह से उपर है तब आख इस angle में आएगी यह correct है लेकिन चेहरा अगर सीधा देख रहा है और आख तेड़ी है यह गलत है तो यह बहुत छोटी छोटी बाते हैं जो आपको ध्यान म रखनी है जब भी आप 3-4 फेस ड्रॉ कर रहे हो और प्रपोर्शन को भी आपको बहुत बखुबी से अपने एक जहन में उतार देना है मैं अब सिमिलर फेस कौन से आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगी और I hope कि मैं जो explain कर रहे हूं वो आप लोगों को आसानी से समझ में आ र रेफरेंस लाइन जब हम प्रैक्टिस कर रहे हैं सीख रहे हैं तब ठीक है लेकिन उसके बाद रेफरेंस लाइन ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है आप उपर से लाइन शुरू ना करके इस तरह से भी शॉर्टकट ले सकते हो और जब भी आप कौन से ड्रॉ करो तो पहले बहुत ही फेंट बहुत ही पतली वाली हल्की वाली लाइन ड्रॉ करो ताकि अगर कुछ गलती हो भी जाये तो आप उसको करेक्ट कर सकते हो फिर आखे इस कॉर्णर में है आई लेड़ देखिए आखे भी मैं किस तरह से बहुत फेंट लाइन से ड्रॉ कर रहे हूँ सारे जो फिचर्स हैं हम बहुत ही हल्की लाइन को इस्तमाल करके ड्रॉ कर रहे हैं फिर हमारा मांगिका यहां पर आएगा और फिर हम इस लाइन को इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं और यहां पर दूसरी आईलिर और हमारा जो कान है इस तरह से और उसमें हम इस तरह से बाली पहना सकते हैं अब जब हमें लगे कि हमारे फिचर्स अच्छे से ड्रॉ हो चुके हैं यह मांगिका पूरा और साइड की जो हैर लाइन है इस तरह थोड़ा ज्यादा आएगा क्योंकि हम यहां से जुड़ा भी दिखेगा फिर यहां पर हमारी बिंदी अब हम जाके इस लाइन को मूटी परफेक्ट कर सकते हैं और देखे किस तरह से आखो की जो हमारी आईरिस है उसको मैंने आखो की की को मैंने राउंड ड्रॉ नहीं किया है मैंने ओवल शेप इस तरह से ड्रॉ किया है देखेए सिर्फ इतना ड्रॉ किया है मैंने फिर नेक लाइन अबर बालिया बड़ी है तो और गले का नौलक खाहार ब्राइड का तो यह रही हमारी खुबसूरत थ्री फोर्ट प्राइड और जितनी आसानी से मैं अब इसको ड्रॉ कर पा रही हूं मैं हो मैं आशा रखती हूं कि आप भी अब इसे इतनी ही खुबसूरती के साथ परफेक्शन के साथ ड्रॉ कर पाओगे यह बहुत ही हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो था मैं थोड़ा हैजिटेट हो रही थी क्योंकि थोड़ा टेक्निकल भी है लेकिन मुझे लगा कि मेरी अपनी इजी टेक्निक के साथ जिस तरह से मैं इस ब्राइड को ड्रॉ कर रहे हूं मैं आशा रखती हूं कि मैं उसी तरह से आपके साथ भी वो टेक्निक शेर कर पा रही हूं और आप इसको आसानी से सीख सकते हो मेरे साथ तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को मैं आप लोगों के साथ शेर करने की जुर्रत कर रही हूं क्योंकि मुझे बहुत ही कन्फ्यूजन हो रही थी कि मैं किस तरह से आप लोगों को यह सारा एक्स्प्लेइन कर पाऊंगी लेकिन आई होप मैंने अच्छे से इसको कर दिया है अगर कुछ भी कन्फ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट के जरिए बता सकते हो तो इसी तरह आ आप रेफरेंस लाइन को लेके प्रैक्टिस कीजिए और इतनी सारे प्रैक्टिस कीजिए कि फिर आपको रेफरेंस लाइन की जरूरत ना पड़े और जो छोटी-छोटी बाते मैंने आप लोगों से शेर की है कि किस सरह से आँखों का एंगल, आइब्रोज का एंगल, अब तक वापस मिलते हैं अपने नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए, stay blessed, stay inspired, take care everyone, thank you, bye bye, see you